Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए 25 इंपॉर्टेंट question answer लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को आप स्किप न करते हुए लास्ट तक जरूर देखें। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट करें, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है? आपको बताना कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है, इसका आंसर आपको पता है तो आप बता सकते हैं। काफ़ी सिंपल और इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है साहित्य से। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में, नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, और ये देश की मान्यता प्राप्त बाईस भाषाओं में से किसी भी भाषा के साहित्यकार को ये योगदान के लिए दिया जाता है और ये ज्ञानपीठ ट्रस्ट द्वारा ये प्रदान किया जाता है। और दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता कौन थे? तो ये थे जी शंकर कुरूप। जी शंकर कुरूप थे ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता। और अभी हाल में दो हज़ार अठारह का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला है? अभी एक सप्ताह पहले तो मिला दोस्तों अमिताभ घोष को। किसको? अमिताभ घोष को मिला है। ये जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन पक्का पूछा जाने वाला है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार के संबंध में साहित्य से इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, ठीक है, और बाईस भाषाओं में किसी एक भाषा के सृजनात्मक योगदान के लिए दिया जाता है। इतने सारे पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो ये सिंपल क्वेश्चन, इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। दोस्तों, नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार दिया जाता है कृषि क्षेत्र में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा, कृषि। ठीक है, देखिए दोस्तों, नॉर्मन बोरलाग जो है ये विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। ठीक है, विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जनक कौन है? नॉर्मन बोरलाग हैं। और अगर बात करें कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है, तो ये भारत में हरित क्रांति के जनक है दोस्तों डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है। ये क्वेश्चन रेलवे एग्जाम में अभी हाल में पूछा गया था। और हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, ये क्वेश्चन तो बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो नाइनटीन सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी भारत में। ठीक है, तो भारत का याद रखिएगा एम एस स्वामीनाथन, और विश्व स्तर पर है हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलाग। तो नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार भी दिया जाता है कृषि के क्षेत्र में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश द्वारा प्रदान किया जाता है? तो इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। दोस्तों, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है फिलीपींस गवर्नमेंट द्वारा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे फिलीपींस, ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में आपको बता दूं कि यह पुरस्कार फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की स्मृति में नाइनटीन फिफ्टी सेवन से प्रदान किए जा रहे हैं। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन से, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, और आपको बता दें कि इस पुरस्कार को एशिया का नोबेल कहा जाता है। एशिया का नोबेल पुरस्कार किसको कहा जाता है, पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन, तो आपको याद रखना रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को। और दोस्तों, यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष छह क्षेत्रों में जनसेवा, सरकारी सेवा, पत्रकारिता, जनसंचार, सामुदायिक नेतृत्व और अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव के लिए प्रदान किया जाता है।
एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इससे बनता है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन थे? पहले भारतीय थे विनोबा भावे, ठीक है, विनोबा भावे 1958 में, याद रखिएगा। और अभी दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है लेटेस्ट किसको मिला है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2018 में किसको मिला है? तो इसमें से दो भारतीय भी शामिल है, तो उन दो भारतीयों का आपको नाम याद रखना है, सोनम वांगचुक, ठीक है, सोनम वांगचुक और भरत वाटवानी, इन दो भारतीयों को भी मिला है साथ में, ठीक है। सोनम वांगचुक दोस्तों आपको बता दें, जो थ्री इडियट्स आपने मूवी देखी होगी उसमें जो फुंगसुक वांगडू का किरदार निभाते हैं, वो जो किरदार है सोनम वांगचुक से ही प्रेरित है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ये दिया जाता है फिलीपींस गवर्नमेंट द्वारा 1957 में, लेटेस्ट का याद रखना है। तो आपको ये सारे पॉइंट जरूर याद रखने हैं, ये पॉइंट जो हम आपको बताते हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट माई स्टाइल किताब के लेखक कौन है? तो यदि इसका आंसर आपको पता है तो आप बता सकते हैं, काफ़ी सिंपल है। क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका Kapil Dev, option C correct है, ठीक है, कपिल देव। देखिए दोस्तों जितने भी मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आता हूँ या ये पिछली परीक्षा में पूछे गए होते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। यदि आपको पता है तो आप ये पूरा रिवीजन कर सकते हैं हमारे साथ और साथ में सॉल्व कर सकते हैं। यदि नहीं पता है तो हमारे साथ मैं आपको याद कराता चलूँगा, याद करते चलिए, आपके क्वेश्चन रेडी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो गीत गोविंद का रचयिता दोस्तों जयदेव, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गीत गोविंद का रचयिता कौन है? जयदेव। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? दिवस से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, इसका आंसर आप पता है तो बता सकते हैं। बारह नवंबर को, ठीक है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? बारह नवंबर को। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम टेस्ट कप्तान कौन थे? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन विविध का ये। भारत के प्रथम टेस्ट कप्तान कौन थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा सी के नायडू, ठीक है, C K Naidu, option C. Question number eight है, भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मिल्खा सिंह को, ठीक है, मिल्खा सिंह को भारत का फ्लाइंग सिख कहा जाता है। आपने मिल्खा मूवी देखी होगी, भाग मिल्खा भाग, तो आपको सब पता होगा ये। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? आपको बताना है किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी लैक्टोज। लैक्टोज में जो दोस्तों दूध में उपस्थित रहता है तो उसके कारण दूध में मिठास रहती है। ये क्वेश्चन है, घात करो और छिप जाओ नाम से विख्यात विषाणु कौन सा है? घात करो और छिप जाओ नाम से विख्यात विषाणु, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन है आर एस वी विषाणु, ठीक है, आर एस वी वायरस। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आए, अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस तैयार करने में, प्लीज़ लाइक करके मोटिवेट करिए, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। दोस्तों केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान स्थित है बेंगलुरु में, ठीक है, कर्नाटक बेंगलुरु।
अगला क्वेश्चन है, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी भी है। करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरोल, ऑप्शन डी। यहाँ पे हम आपको बता दें कि विटामिन रेटिनॉल है विटामिन ए का रासायनिक नाम है, और थायमिन विटामिन बी का, और विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल। हमारा अगला क्वेश्चन है, त्वचा का रंग किसके कारण होता है? आपको बताना है कि हमारे त्वचा का रंग जो रंग होता है किसके किसके कारण होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, मेलानिन, ठीक है, मेलानिन। तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जल का शुद्धतम रूप कौन सा है? जो जल है उसका शुद्धतम रूप कौन सा है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्षा का जल होता है सबसे शुद्धतम रूप होता है, ठीक है, वर्षा का जल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, दूर दृष्टि दोष निवारण के लिए काम में लेते हैं। काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, उत्तल लेंस, ठीक है, दूर दृष्टि दोष निवारण के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। विश्वविख्यात रॉक गार्डन कहाँ स्थित है? विश्वविख्यात रॉक गार्डन स्थित है ये दोस्तों चंडीगढ़ में, ठीक है, चंडीगढ़, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? बहुत सिंपल है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। ये स्थित है दोस्तों सिकंदरा में, ठीक है, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? सिकंदरा में। क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया? महाबलीपुरम का रथ मंदिर किसने बनवाया? ऑप्शन ए नरसिंह वर्मन ने, ठीक है, नरसिंह वर्मन। किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? आपको बताना कि इनमें से किस बंदरगाह को भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंबई, ठीक है, मुंबई जो है इसको भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? आपको बताना कि भारत में जो पहली बार जनगणना हुई थी वो कब हुई थी। उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह सौ बहत्तर में, ठीक है, एटीन सेवेंटी टू में। हमारा अगला क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ये कहाँ स्थित है? उत्तराखंड नैनीताल में। आपको बता दें कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जो कि उत्तराखंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भाखड़ा नांगल परियोजना।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, किस देश को वनों का देश कहा जाता है? किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो इसका आंसर पता हो तो आप बता सकते हैं दोस्तों। ये कहा जाता है कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र को, ठीक है, कांगो। कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? ऑप्शन दे रखे हैं, आप बताइए फटाफट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैस्पियन सागर, ठीक है, कैस्पियन सागर। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा आरंभ की थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शेरशाह ने, ठीक है। पट्टा और कबूलियत की प्रथा किसने आरंभ की थी? शेरशाह सूरी ने, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये थे दोस्तों important general awareness general knowledge के question practice quiz. I hope आपने सॉल्व किया, तो प्लीज़ अपना कमेंट बॉक्स में आंसर सबमिट करें पूरा। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, अपना ध्यान रखिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।